नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आइए बात करते हैं कुछ pharmacist vacancy की जो कि निकली हुई है SAFDARJUNG HOSPITAL में और Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir public service commission की तरफ से निकाली गई है। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं SAFDARJUNG HOSPITAL से। तो यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक्सरे असिस्टेंट का है, junior, junior medical lab techno, technician का है या फिजियोथेरेपिस्ट का है। तो हम बेसिकली pharmacist की बात करते हैं। तो आइए देखते हैं pharmacist की। तो SAFDARJUNG HOSPITAL में pharmacist की लगभग तेरह पोस्ट के लिए, नहीं फाइव प्लस फोर नाइन, हाँ थर्टीन पोस्ट के लिए, तेरह पोस्ट के लिए pharmacist की वैकेंसी निकाली गई है, जो कि SAFDARJUNG HOSPITAL में। ठीक है, तो इसकी एप्लीकेशन पाँच अक्टूबर से ही शुरू हो गया है, फॉर्म फिल करना पाँच अक्टूबर से शुरू हो गया है और इसकी जो लास्ट डेट होने वाली है पच्चीस अक्टूबर को इसकी लास्ट डेट होने वाली है। और इस फॉर्म को ऑफ ऑनलाइन ही आप सबमिट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं for more details and apply online please visit W W W dot ये, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस, इसको मेंशन कर दिया जाएगा V M M E slash S J H, इसको डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा। ठीक है, ये दो वेबसाइट दिया गया है, इन दोनों वेबसाइट को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा। और इसकी जो लास्ट डेट है पच्चीस अक्टूबर से पहले आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बहुत सारे पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। pharmacist हो गया, ऑपरेशन हो गया, ऑपरेशन ट्रीटमेंट हो गया और ऑप्टोमेट्रिक्स हो गया। तो काफ़ी पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। और नेक्स्ट हम बात करते हैं Jammu and Kashmir public service commission की तरफ से कौन सी वैकेंसी निकाली गई है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह दस दो हज़ार तेईस को एप्लीकेशन ये निकाला गया है और application through online mode application को सबमिट किया जाएगा, यानी फॉर्म फिल किया जाएगा। इसकी जो स्टार्टिंग डेट यहाँ पे आप देख सकते हैं, the commission form application form will be available on the website of the commission form बारह तारीख, बारह तारीख को, यानी कि इसकी जो एप्लीकेशन निकाला गया था ग्यारह तारीख को और बारह तारीख को आपका, आपको इसका अवेलेबल हो जाएगा वेबसाइट पे एप्लीकेशन फिल करने का। जो इसकी लास्ट डेट होने वाली है इकतीस दस दो हज़ार तेईस को इसकी लास्ट डेट होने वाली है। ठीक है, इकतीस तारीख से पहले आप इस फॉर्म को फिल कर दीजिएगा। ठीक है, अब आगे ही हम बात करते हैं किस पोस्ट के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं assistant controller, assistant controller of drugs level eight का पे स्केल मिलेगा आपको, यानी कि सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेकर के एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ तक की आपको सैलरी मिलने वाली है। दो पोस्ट के लिए निकाली गई है, ओ एम और एस सी, दो कैटेगरी के लिए। और इसमें हम अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो पोस्ट ग्रेजुएट इन pharmacy और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री और medicine with specialisation in clinical pharmacology और microbiology biology from university established in India by law. ठीक है, एक्सपीरियंस इन the manufacturing और testing of drugs for an approved laboratory और Enforcement of the provision of the drug and cosmetics act 1956 for a minimum period of five years, यानी आपको पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, या आपके पास मैन्युफैक्चरिंग का हो या टेस्टिंग ड्रग्स का हो। आपके पास इसमें bpharma, सॉरी के इसमें बोला ना ग्रेजुएट इन pharmacy, यानी bpharma आपके पास bpharma के इसको कैंडिडेट एलिजिबल हैं या फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एज लिमिट की तो S C S T S C का, ओ एम का, इन सर्विस कैंडिडेट का, यानी कि चालीस साल का, एस सी का तिरालीस साल का, ठीक है, ये एज लिमिट है। डोमिसाइल द देखिए the candidate should be in domicile of the union territory of Jammu Kashmir. The candidate must possess of valid domestic, आपके पास वैलिड डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, ठीक है। अब इसकी फ़ीस की अगर हम बात करें, जनरल कैटेगरी के लिए एक हज़ार है, रिजर्व कैटेगरी के लिए पाँच सौ है, पी एस सी कैंडिडेट के लिए कोई फ़ीस नहीं लग रही है, ठीक है। तो ये था जम्मू एंड कश्मीर की तरफ से। ये रही ऑफिशियल वेबसाइट जो कि इसको डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा। इस पर जा कर के वन टाइम रजिस्ट्रेशन आप कर लेंगे और फॉर्म को फिल करना चालू कर देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये थी दो वैकेंसी जो निकाली गई थी Jammu and Jammu and Kashmir public service commission की तरफ से, और दूसरा था SAFDARJUNG HOSPITAL की तरफ से, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं Ansari Nagar is near to AIIMS metro station New Delhi में है SAFDARJUNG, ठीक है। तो ये थी दो पोस्ट के लिए वैकेंसी। तो मिलते हैं किसी और नेक्स्ट pharmacist vacancy के साथ। तब तक के लिए हमारे फार्मा जी गुरु Pharma Guruji चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए और इसको ग्रुप में शेयर करिए। तब तक के लिए बने रहें। जय हिंद दोस्तों।